Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी के अच्छे होंगे। आज का हम लोग का topic class twelve English course से रिलेटेड है, जो कि मॉडल क्वेश्चन सेट का हम लोग प्रैक्टिस सेशन चालू किए हैं। उसी में आज और एक क्वेश्चन, और आज का हमारा क्वेश्चन जो है वो राइटिंग सेक्शन का होने वाला है। देखिएगा आप लोग, ये जो लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स थे ये सारे हम लोगों ने कंप्लीट कर चुके हैं 46 से। अब हम लोग जिन क्वेश्चंस को कवर करेंगे वो है राइटिंग सेक्शन के इन क्वेश्चंस को, ठीक है। तो आज का हमारा क्वेश्चन है question number 41, that is you are Virat और अद्विका, ठीक है, द हेड बॉय या फिर गर्ल, ठीक है। यदि आप गर्ल हो तो अद्विका और बॉय हो तो Virat, of S S plus two high school Silli, ठीक है, विद्यालय का नाम आपके। Your school is organising a tour to NETARHAT, ठीक है, आपका स्कूल जो है एक टूर प्रोग्राम अरेंज किया है NETARHAT के लिए, ठीक है। तो write a notice inviting the students, ठीक है, इसी संबंध में आपको क्या करना है, एक नोटिस लिखना है जिसमें स्टूडेंट्स को आप इनवाइट कर रहे हो who are willing to go the tour in not more than 50 words, ठीक है, जो कि इस टूर में जाने के लिए इंटरेस्टेड हैं वैसे स्टूडेंट्स के नाम आप लोगों को इनवाइट करने हैं, ठीक है। <coughs> आई होप क्वेश्चन आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो देखिएगा जब इस तरह से कोई भी नोटिस या कोई भी राइटिंग सेक्शन का क्वेश्चन रहेगा और उसमें आपका यदि नेम मेंशन किया हुआ रहेगा तो आपको you have to mention the same name, okay. आपको जो विराट, जैसे आप लड़के हो तो विराट नाम लिखोगे, लड़की हो तो अद्विका लिखोगे, ठीक है। Head boy head girl, school का नाम भी आप लोगों का सेम रहेगा, S S plus two high school, ठीक है। If it is not mentioned, यदि ये स्कूल का नाम और आपका नाम नहीं दिया हुआ रहता देन यू मे फ्री, तब आप फ्री हो कि आप कुछ भी नाम या अपने इस खुद के स्कूल का नाम डाल सकते थे, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में आपको मेंशन किया गया है तो आपको यही सेम नेम आप लोगों को डालना पड़ेगा, ओके। लेट्स स्टार्ट. देखिए क्या होता है, क्या है हमारा नोटिस जो कि हम लोग NETARHAT जाने के लिए बच्चों के नाम मांग रहे हैं, okay. This is the format, ठीक है। फॉर्मेट काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है आप लोगों का राइटिंग सेक्शन में, ठीक है। तो नोटिस का देखिएगा, हिस्ट्री सोसाइटी, ये एक हमने सोसाइटी का नाम दे दिया क्योंकि टूर से रिलेटेड है। इसी प्रकार से आ, कोई आपका विज्ञान से रिलेटेड कोई प्रदर्शनी पे जाने का प्रोग्राम होगा तो आप साइंस सोसाइटी कर सकते हो, साइंस क्लब, ठीक है, क्लब भी बना सकते हो, ठीक है। हमने सोसाइटी नाम दिया है, ठीक है, तो आप क्लब भी कर सकते हो, ठीक है, हिस्ट्री क्लब, ठीक है, साइंस क्लब, ऐसे करके। उसके बाद क्योंकि हमारा स्कूल का नाम मेंशन किया हुआ है इसलिए हम लोगों को सेम नेम डालना पड़ेगा, S S plus two high school Silli, ठीक है। फॉर्मेट को ध्यान दीजिएगा, आपको टूर से रिलेटेड, एक्सकर्सन से रिलेटेड, हिस्टोरिकल टूर से रिलेटेड कुछ भी यदि आप लोगों को टॉपिक पे आए, ठीक है, सपोज पुरी जाना है, आगरा जाना है, ताजमहल देखने जाना है, तो सेम फॉर्मेट पे आपका सारा कवर अप हो जाएगा, ओके। तो स्कूल का नाम, उसके बाद ये नोटिस, उसका जो नोटिस का हेडिंग रहेगा वो आप यहाँ मेंशन कर दीजिएगा, ठीक है। TOUR to NETARHAT, मान लीजिए पुरी जाना है तो Historical trip to Puri, historical trip to Agra, ऐसे करके यहाँ पर खाली हेडिंग चेंज कर दीजिएगा। ओके, ये हो गया। उसके बाद it is the date of the publication of that notice, ठीक है, ये पब्लिकेशन डेट है कि नोटिस किस दिन पब्लिश्ड हुआ है। तो हम लोग ये वीडियो आज बना रहे हैं, तो आपका जनवरी 24, 2024, ठीक है, ये आप लोग जो इस दिन आप लोगों का क्वेश्चन पूछेगा उस दिन का आप लोग डेट डाल सकते हैं। ओके, अब स्टार्ट करते हैं। The students of 11 and 12 classes are hereby informed that, ठीक है, 11 और 12 क्लासेस इसीलिए हमने किया है क्योंकि ये जो नोटिस या राइटिंग सेक्शन का ये जो हिस्सा है नोटिस लिखने का, ये 11 12 में ही पूछा जाता है, ठीक है, इसलिए हमने 11 12 क्लास को ही मेंशन किया है, ठीक है। The student of 11 and 12 classes are hereby informed that the school has arranged a tour to NETARHAT, कि हमारे विद्यालय ने एक टूर प्रोग्राम NETARHAT के लिए अरेंज किया है, ठीक है। The group will proceed to NETARHAT, और ये जो ग्रुप होगा जितने भी मेंबर्स होंगे वे प्रस्थान करेंगे, प्रोसीड माने क्या, प्रस्थान करेंगे NETARHAT के लिए ऑन फरवरी थर्ड, ठीक है, कब, फरवरी 3 तारीख को। इसमें आप लोगों को डेट मेंशन करना पड़ेगा, तब तो एक क्लियर नोटिस मैसेज जाएगा बच्चों में कि कब जाना है, ठीक है। In the company of doctor P K Singh, ठीक है, और किसके <clears throat> company में, साथ में जो हेड या टीचर कौन रहेंगे जिनके गाइडेंस में आप लोगों को वहाँ जाना है, तो वो हैं doctor P K Singh, lecturer in English, ठीक है, English के लेक्चरर हैं। And return on February seventh, और रिटर्न हो जाएँगे सेवेंथ को, ठीक है, यानी <clears throat> लगभग लगभग 3 4 5 6 7, ठीक है, 5 दिन का आप लोगों का प्रोग्राम है। ये रिटर्न डेट भी आप लोगों को मेंशन करना जरूरी है, ठीक है, ताकि नोटिस मैसेज हमारा क्लियर जाए कि इतना से इतना दिन, ठीक है, धोखे में नहीं रखना है। The interested students, क्योंकि हम लोगों को क्वेश्चन में भी बोल रहा है, क्या बोल रहा है, those who are willing, यानी जो जाना चाहते हैं, इसलिए हमने बोला the interested students, यानी जो इंटरेस्टेड हैं, are required to contact the undersigned, way contact करें अंडरसाइंड, अंडरसाइंड माने नीचे जिसका सिग्नेचर है, that means ये विराट, आप भी क्या हो, विराट या अद्विका हो। तो यहाँ हमने एक बॉय का सैंपल लिया है, हेड बॉय का, ठीक है, आप लोग अद्विका यदि लिखोगे तो हेड गर्ल उसमें मेंशन करोगे, ओके। तो the interested students are required to contact the undersigned, यानी कॉन्टैक्ट करे जिसका नीचे साइन है, यानी विराट से कॉन्टैक्ट करे, एंड डिपॉजिट रुपीज़ थाउजेंड, और एक हज़ार रुपये आप जमा करो, ठीक है। आप लोग सब कितने रुपए जमा करोगे, थाउजेंड, ठीक है। तो the money may be very, ये अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है, फाइव हंड्रेड हो सकता है, टू थाउजेंड हो सकता है, फिफ्टीन हंड्रेड हो सकता है, ठीक है, मतलब जगह के अनुसार डिपेंड करता है ये चीज़, ठीक है। किस लिए? तो towards the travelling and other expenses, कि आप जो यात्रा करोगे, ट्रैवल करोगे, उसमें भाड़ा खर्चा आएगा, और या फिर कहीं ठहरोगे तो उसमें खर्चा आएगा। ये अलॉन्ग विथ परमिशन लेटर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कोई भी इस तरह से आप लोगों को एक्सकर्शन टूर पे जाना पड़ेगा तो परमिशन लेटर का जिक्र ज़रूर करोगे, ठीक है। तो परमिशन लेटर फ्रॉम पेरेंट्स, ठीक है, किससे? पेरेंट्स से, ठीक है। एक होता है ना कि हाँ आ, मेरे बच्चे को आप ले जा सकते हैं, मुझे इसमें कोई आपत्ति नहीं है, इस प्रकार से, और मदर या फादर का सिग्नेचर रहेगा। कब तक जमा करना है? बाय जनवरी 27, थोड़ा पहले करना पड़ेगा क्योंकि आप कब जा रहे हो? फरवरी थर्ड को जा रहे हो, तीन फरवरी को जा रहे हो, सत्ताईस तक आप लोगों को पूरा कंफर्म पैसा और ये परमिशन लेटर सारा कुछ डिपॉजिट कर देना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि हो सके बस बुकिंग करना पड़ेगा, रिजर्वेशन ट्रेन वगैरह करना पड़ेगा, तो कम से कम चार पाँच दिन एक सप्ताह का टाइम चाहिए, इसीलिए ये डेट को थोड़ा ध्यान दे दीजिएगा। The school shall also contribute, और जो हमारा विद्यालय है ये भी क्या करेगा, कंट्रीब्यूट करेगा, योगदान देगा, half the travelling and boarding expenses, यानी भाड़ा या रहने होने का जो खर्च आएगा इसमें आधा परसेंटेज जो है स्कूल भी बियर करेगा, यानी स्कूल भी खर्च करेगा। ऐसा नहीं कि आप ही लोग से पैसा पूरा लिया जा रहा है, ठीक है, यानी स्कूल भी खर्च करेगा, ओके। उसके बाद आपने अपना साइन कर दिया विराट, आप क्या हो, हेड बॉय, यही आप लोगों को मेंशन करना है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग मेंशन करोगे, ठीक है। एक तो किसको इन्फॉर्मेशन देना है, उसके बाद कहाँ जाना है, किसके साथ जाना है और कब से कब तक जाना है, और किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे मनी हो गया और परमिशन लेटर वगैरह हो गया, ये सारा चीज़, ठीक है। तो नोटिस में इतना ही चीज़ मेन रहता है, ठीक है। <clears throat> सो लर्नर्स, आई आई होप आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा। और साथ ही साथ आप लोग जब इस, इस फॉर्मेट को लेकिन एकदम इधर उधर नहीं घसकाओगे, ठीक है। आप लोगों का ये जो हेडिंग है एकदम पेज का सेंटर में होगा, मिडिल में, डेट लेफ्ट में आ जाएगा, उसके बाद फिर ये आपका बॉडी हो गया, ठीक है, और उसके बाद ये पूरा एक लाइन में रहेगा, ठीक है। और इस पूरे नोटिस को क्या करोगे आप जो है, जनरली नोटिस बोर्ड क्या होता है, एक स्क्वायर बॉक्स होता है, ठीक है। इस प्रकार का एक बॉक्स जो है आप बना लोगे, ठीक है, इस प्रकार का एक बॉक्स बना लोगे और ये आप लोगों का नोटिस कंप्लीट हो गया, ठीक है। ऐसे करके सीधे सीधा लाइन खींचिएगा आप लोग, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। I hope आप लोगों को ये नोटिस क्लियर हो गया होगा। फ्यूचर में जो है हम लोग जो 42 नंबर क्वेश्चन है ये भी एक नोटिस से ही रिलेटेड है, इसको भी करेंगे। और ये editorial letter electric supply of electricity से रिलेटेड है, ठीक है, ये इसको भी करेंगे। और फिर इलेक्ट्रल लिटरेसी क्लब इसको भी, और फिर क्लाइमेट चेंज या वुमेन एम्पावरमेंट इसको भी, ठीक है। तो सारे राइटिंग सेक्शन को एक एक करके अब हम लोग इस सप्ताह प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है। हमारे चैनल के साथ आप लोग बने रहिएगा। Please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN and please like share subscribe our channel. Thank you.